हेलो स्टूडेंट, मैं Ravikant Kumar R K Gyandeep coaching centre में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो है से हमने पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात का जो किस प्रकार से फार्मूला होता है उसको सिद्ध करके आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। और देखिए जो 8.2 का था जो था जो चैप्टर वो सब समाप्त हो चुका है। तो आज जैसे मतलब अगले चैप्टर को जो स्टार्ट करना है उसका कुछ थ्योरी है, उसको हम पहले ही बता देना चाहते हैं। देखिए इसमें क्या दिया है कि पूरक कोण पहले हम बोलते हैं किसको, आइए इसको पहले देख लेते हैं। तो इसमें दिया है क्या कि त्रिभुज में दो वैसे कोण जिनकी मापों का जो कितना हो 90 डिग्री हो, उसे हम क्या बोलते हैं, पूरक कोण कहते हैं। पूरक कोण कहिए या तो फिर अनुपूरक कोण कहिए या फिर लंब पूरक भी इसको कहते हैं। ये सभी का जो नाम जो है से मतलब अलग अलग है, लेकिन क्या मान क्या है वही होता है। माने त्रिभुज में दो कोणों का योग जो है से कितना होता है, 90 डिग्री होता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, पूरक कोण कहते हैं। अब त्रिभुज में तीनों कोण का योग जो होता है से कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो 380 डिग्री में एक कोण जो है आपका 90 डिग्री के एंगल बन जाता है। तो दो कोण जो बन, जो दो कोण जो बचता जो है से एक कोण होता है 45 डिग्री और दूसरा कोण होता है भी कितना, 45 डिग्री। या तो फिर एक कोण जो होता है 30 डिग्री और दूसरा कोण जो होता है से कितना होता है, 60 डिग्री। और तीनों कोण को जब इसको हम जब जोड़ देते हैं तो उसका मान कितना आता है, 180 डिग्री आता है। तो वही देखिए हमको क्या है सिद्ध करके उसी भुजा के समानुपातिक से रूप में हमको क्या है इस इसको हमको सिद्ध करके लाना है जो इस प्रकार से दिया गया है। देखिए इसमें क्या दिया है कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा। दूसरा में आपका दिया है क्या कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा। तीसरा में दिया है क्या कि टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉट थीटा। चौथा में दिया है क्या कि कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है टेन थीटा। पांचवा में दिया है क्या कि सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉसेक थीटा। और छठा में दिया है क्या कि कॉसेक थीटा बराबर होता है क्या, सेक थीटा। तो इसी को क्या हमको निकालना है। तो आइए इसको थोड़ा फिगर के माध्यम से हम समझते हैं कि किस प्रकार से इसको मतलब ये पूरा कोण है और 90 डिग्री का एंगल कहाँ पास है। आइए इसको देखते हैं। देखिए इसमें हमने क्या है फिगर जो है हमने क्या है बना लिए हैं। दिया है क्या कि यह एक समकोण त्रिभुज है जिसका एक कोण जो है यानी कोण बी जो है से आपका कितना है, 90 डिग्री के एंगल है। और 90 डिग्री के सामने वाला भुजा को हम क्या बोलते हैं, कर्ण कहते हैं। कर्ण को हम इंग्लिश इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हाइपोटेनस बोलते हैं, जिसको हम एच से सूचित करते हैं। और अगर हम सी को मानते हैं, नाइन कोण मानते हैं, तो सामने वाला इसका भुजा क्या हो जाएगा आपका, लंब होता है, जिसको हम पी से इसको करते हैं सूचित।
और आपका तीसरी भुजा जो आपका बचा से क्या बन गया, आधार आपका हो गया। लेकिन अगर हम कोण ए के मुताबिक मानते हैं तो सामने वाला भुजा जो आपका आधार था वो लंब बन जाएगा और जो आपका लंब था वो क्या बन जाएगा, आधार बन जाएगा। और कर्ण तो आपका फिक्स है, उसका मान जस के तस रहता है, उसका मान बदलता नहीं है। अब यहाँ पास देखिए तो हमको ए, पूरक कोण के बारे में हमको बात करना था, यानी कि ये आपका नब्बे डिग्री जब हो गया, अगर हम सी को मानते हैं थीटा, अगर सी को मानते हैं हम थीटा तो दूसरा को मान लेंगे क्या, नब्बे माइनस थीटा। अब इसको क्यों मानते हैं, क्योंकि नब्बे डिग्री आपका जब ये ले लिया है बी कोण, तो फिक्स है कि दोनों कोण का जो कितना हो हमको नब्बे डिग्री हो। चूँकि आपको डिफिनेशन में बोले है कि दो कोणों का जोग कितना हो, नब्बे डिग्री होता है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, पूरक कोण कहते हैं। तो अगर इसको मान लेते हैं कि थीटा है तो दूसरा क्या होगा, नब्बे माइनस थीटा, मतलब कि नब्बे में से जब थीटा को हम घटाएंगे तो दूसरा यानी कि कोण ए का हमको मान क्या है, निकल जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए क्या हो जाएगा कि कोण सी जो है से आपका बीस डिग्री है, मान लीजिए कि बीस डिग्री है, तो आपका ए जो आपका जो होगा तो नब्बे में से बीस घटा देंगे तो कितना बचेगा, सत्तर डिग्री आपका बचेगा। और फिर जब पुनः जब इसको हम दोनों को जोड़ देंगे तो बीस और सत्तर कितना हो जाएगा, नब्बे पुनः आपका मिल जाएगा। तो इसलिए इसको हम बोल सकते हैं क्या कि कोण ए और कोण सी जो है सबका क्या है, दोनों मिलाकर आपका ये नवीन कोण है। अगर इसको पैंतालीस डिग्री मानते हैं तो ये भी आपका पैंतालीस डिग्री का एंगल आपका बनता है कोण ए। अगर इसको मानते हैं तीस डिग्री सी को तो फिक्स है कि आपका कोण ए जो बनेगा सबका साठ डिग्री के एंगल बनेगा। चलिए इसको देखते हैं। तो इसको थोड़ा पहले हल्का हिंट इसको लिख दीजिए कि माना कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण बी समकोण है। लिख दिए कि माना कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण बी क्या है, समकोण है। देखिए यहाँ पर गौर से, ये भुजा है, इसका भुजा कुछ मान नहीं दिया है, तो इसको कुछ हम मान लेते हैं, तब तो हमको ये प्रूफ हो के हमको आएगा, चूँकि हमको सिद्ध करके इसको लाना है, छः को जैसे हमको सिद्ध करके लाना है तो इस भुजा के अनुसार से ही इसको हम सिद्ध करके लाएंगे, लेकिन इसको कुछ पहले हम मान लेते हैं। अगर हम जैसे मान लीजिए कि ये भुजा इसको मानते हैं एक्स, अगर इसको एक्स मानते हैं और इसको वाई मान लेते हैं और इसको क्या मान लेते हैं, इस भुजा को जेड, यानी कि ए बी भुजा को एक्स मान लिए, बी सी भुजा को वाई मान लिए और ए सी भुजा को जो है हम इसको क्या मान लिए, जेड मान लिए। अब इसी के मुताबिक इसको हम देखते हैं इसको कैसे सिद्ध करके इसको निकालते हैं फार्मूला को। देखिए इसमें लिख दिए कि त्रिभुज ए बी सी से कोण सी बराबर जो है आपका थीटा है और कोण ए को है नब्बे माइनस थीटा, जो आपका फिगर के साथ भी दर्शाया गया है। तो देखिए हमको क्या है, हम कोण सी के मुताबिक चलते हैं। किसके मुताबिक? कोण सी के पहले हम मुताबिक चलते हैं, मतलब कोण सी को हम मानते हैं नैन कोण, मानते हैं भी। कोण सी जो है आपका नैन कोण है, तो कोण सी के मुताबिक पहले हम चलते हैं इसके मुताबिक, तो हमको सामने वाला भुजा लंब हो जाएगा और ये जो था आपका कर्ण है और तीसरी भुजा जो होगा से क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। तो देखिए इसको कैसे हम निकालते हैं, या फिर ए के मुताबिक इसको पहले चलते हैं ताकि आसान थोड़ा हो जाए, अच्छा से और मतलब हो जाएगा। इससे भी चलेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे चलेगा तो थोड़ा और मतलब आसान हो जाएगा। तो देखिए इसको हम चलते हैं, तो कोण ए के मुताबिक अगर हम चलते हैं तो सामने वाला भुजा लंब हो जाएगा, जो आपका आधार था सी के मुताबिक तो वो आपका लंब हो जाएगा, और जो आपका लंब जो था से आपके आप, आपको क्या बन जाएगा, आधार बन जाएगा, और कर्ण तो आपका फिक्स है। देखिए देखिए हम कोण ए के मुताबिक हम चल रहे हैं, किसके मुताबिक, कोण ए के मुताबिक हम चल रहे हैं। तो कोण ए के मुताबिक चलेंगे तो हमको साइन थीटा से पहले इसको निकालना है, sine cos tan cot cosec और सेक के हमको मान निकालना है। तो साइन थीटा बराबर देखिए पहले क्या होता है, लिखेंगे कि साइन थीटा, देखिए थीटा का जंक्शन पर आप, आपका क्या है, नब्बे माइनस थीटा दिया है, तो इसके लिख देंगे कि नब्बे माइनस थीटा, मतलब कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर, यानी कि साइन थीटा बराबर आपका फॉर्मूला क्या होता है, लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब देखिए यहाँ कोण ए के सामने वाला भुजा को हम क्या बोले, लंब। तो लंब इसको यहाँ थोड़ा लिख देते हैं शॉर्ट में कि बी सी बाई कर्ण हो जाएगा क्या, ए सी, कर्ण हो जाएगा ए सी। अब देखिए इसका कुछ संकेत दिया है, तो बी सी भुजा जो है से आपका क्या दिया है, वाई दिया है, और ए सी भुजा जो है से क्या दिया है, जेड दिया है। इसको छोड़ दीजिए, साइन के निकाल लिए, अब कॉस के निकाल लेंगे। तो इसको यहाँ लिखेंगे कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, तो कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका होता है क्या, आधार बटा कर्ण होता है। क्या होता है, आधार बटा कर्ण। तो आधार यहाँ गौर से देखिए कि आपका आधार जो है से ए बी है, आधार क्या है, ए बी है। तो यहाँ लिख देंगे कि ए बी और कर्ण जो है से आपका क्या हो जाएगा, ए सी। आधार का संकेत दिया है भुजा एक्स और कर्ण का दिया है जेड। अब उसी प्रकार से निकालेंगे, टेन थीटा के निकालेंगे तो टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर का आप, आपका होता है फार्मूला लंब बटा आधार होता है। तो देखिए लंब जो है से आपका क्या हो जाएगा, कोण ए के मुताबिक हम बार बार बोल रहे हैं, कोण ए के मुताबिक जो है से आपका लंब हो जाएगा बी सी भुजा। तो यहाँ लिख देंगे बी सी बाई आधार, देखिए लंबाई आधार ना, <clears throat> तो आधार आपका हो जाएगा ए बी, तो कर देंगे ए बी बराबर, यानी कि बी सी भुजा देखिए आपका वाई दिया है और सॉरी हाँ बी सी भुजा जो है से आपका लंब दिया है और ए बी भुजा जो है से क्या दिया है, एक्स दिया है। अब निकाल लेंगे इसको क्या, कॉट के निकाल लेंगे। इसमें लिखेंगे कि कॉट नब्बे माइनस थीटा, तो कॉट थीटा बराबर आपका फार्मूला होता है आधार बटा लंब होता है। तो आधार यहाँ गौर से देखिए कि आपका क्या है, ए बी, लिख देंगे कि ए बी, आधार ए बी हो गया, लंब हो गया आपका क्या, बी सी। आधार है आपका भुजा दिया एक्स, लंब दिया भुजा वाई। अब यहाँ कॉट, अब यहाँ सेक इसको निकाल लेंगे, सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका सेक थीटा बराबर क्या होता है, कर्ण बटा आधार होता है। तो कर्ण यहाँ गौर से देखिए इसमें दिया है ए सी, लिख देंगे कि ए सी बाई कर्ण बटा आधार, तो आधार आपका क्या दिया है ए बी, तो इसको कर देंगे ए बी। अब यहाँ गौर से देखिए कि कर्ण जो है से दिया है जेड और आधार जो है से दिया है कितना, एक्स। अब यहाँ निकाल लेंगे कॉसेक थीटा को, यानी कि कॉसेक नब्बे माइनस थीटा को, तो यहाँ लिखेंगे कि कॉसेक नब्बे माइनस थीटा, तो कॉसेक कॉसेक थीटा का आपका फार्मूला क्या होता है, कर्ण बटा लंब होता है। तो कर्ण आपका दिया है क्या, ए सी, तो यहाँ इसको कर देंगे ए सी। यहाँ देखिए नहीं दिया है ए सी, ये देखिए ए सी है ना, तो इसको यहाँ लिख देंगे कि ए सी बाई क्या हो जाएगा बी सी, बी सी आपका लंब है, तो यहाँ कर देंगे इसको बी सी, मतलब आपका क्या हो जाएगा <clears throat> जेड बाई वाई हो जाएगा, जेड बाई वाई हो जाएगा। अब देखिए कोण ए के मुताबिक हम चले तो इसको हमको छः को मान हम निकाल लिए, sine cos tan cot sec और कॉसेक को हम मान निकाल लिए। अब उसी प्रकार से क्या है, कोण सी के मुताबिक हम चलेंगे तो एक छः के और निकालेंगे, मतलब sine cos tan cot sec और कॉसेक के भी हम मान निकालेंगे। किसके मुताबिक, कोण सी के मुताबिक। ये तो कोण ए के मुताबिक निकल गया, तो कोण सी के भी मुताबिक हमको मान निकालना है। आइए उसको भी देखते हैं। अब देखिए क्या है, त्रिभुज ए बी सी से कोण सी के मुताबिक हमको चलना है। कोण सी के जब मुताबिक चलना है तो यहाँ गौर से देखिए कि इसको यहाँ मान लेंगे थीटा, थोड़ा फिगर के बना लिए हैं, पुनः हम दोबारा बना लिए हैं कि ताकि समझाने में किसी प्रकार से कोई दिक्कत आप लोग का ना हो सके। तो यहाँ पास देखिए हमने कोण सी के मुताबिक हमको चलना है तो जस्ट सामने वाला भुजा क्या बनेगा, लंब बन जाएगा, चूँकि आपका नईन कोण है, नईन कोण के सामने वाला भुजा लंब होता है। और ये जो है से आपका ये तो करना फिक्स आपका फिक्स है एसी भुजा, और आपका आधार जो है से क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। चूँकि ए के मुताबिक ये आपका लंब होता है, बी सी भुजा लंब होता है, और ए बी भुजा जो आपका होगा से आधार हो जाएगा, और ए सी भुजा जो आपका होगा से जेड हो जाएगा। लेकिन कोण सी के मुताबिक हम चलेंगे तो ए बी भुजा आपका लंब हो जाएगा और बी सी भुजा आपका आधार हो जाएगा और ये आपका तो कर्ण फिक्स है। तो देखिए हम कौन क्या है, कौन सी के मुताबिक चलते हैं, यानी कौन सी थीटा लिया है तो थीटा के मुताबिक हमको चलना है। तो इसको भी हमको थोड़ा sine cos tan cot sec cosec का मान पहले इसको भी हम निकाल लेते हैं। इसके बाद फिर क्या है, किस प्रकार से फार्मूला सिद्ध होकर आता है उसको आसानी से मान निकल जाएगा। आइए इसको देखते हैं। इसके यहाँ भी लिखेंगे कि साइन, देखिए थीटा आपका क्या लिया है, थीटा जो है सो आपका क्या है, सी है, कौन सी बराबर हमको चलना है, तो सी क्या है थीटा, इसके लिख देंगे कि साइन थीटा बराबर आपका क्या होता है, लंब बटा कर्ण। तो लंब हो जाएगा आपका सामने वाला भुजा हो जाएगा क्या, लंब आपका हो जाएगा ए बी और लंब बाई कर्ण, कर्ण जो है सो आपका हो जाएगा क्या, ए सी हो जाएगा। तो यहाँ कर देंगे ए सी। लंब जो है सो आपका भुजा एक्स दिया है और कर्ण जो है से क्या दिया है, जेड दिया है। फिर यहाँ लिख देंगे इसको कॉस के निकाल लेंगे उसी प्रकार से, तो कॉस थीटा बराबर आपका फार्मूला होता है आधार बटा कर्ण होता है। तो आधार यहाँ गौर से देखिए आपका भुजा बी सी है तो कर देंगे बी सी बटा ए सी और आपका संकेत के रूप में यानी भुजा आपका बी सी जो दिया है से वाई और कर्ण जो दिया है ए सी भुजा वो दिया है जेड। उसी प्रकार से निकाल लेंगे टेन थीटा, तो टेन थीटा बराबर आपका क्या होता है, लंब बटा आधार। तो लंब आपका भुजा दिया है क्या, ए बी दिया है, तो यहाँ कर देंगे क्या कि A B by B C. तो ए बी बराबर आपका भुजा दिया है एक्स और बी सी भुजा दिया है क्या, वाई। अब निकाल लेंगे कॉस टेन निकाल लिए तो कॉट के निकालेगा, तो यहाँ लिखेंगे कि कॉट, देखिए टेन थीटा हो जाएगा, कॉट थीटा बराबर आपका हो जाएगा क्या, आधार बटा लंब होता है। तो आधार जो है से आपका दिया है बी सी और लंब जो दिया है से क्या है, ए बी है, बराबर आधार जो है से आपका बी सी वाई है, ए बी जो है से आपका दिया है एक्स दिया है। अब निकाल लेंगे सेक थीटा का निकाल लेंगे, तो सेक थीटा बराबर आपका होता है कर्ण बटा आधार होता है। तो कर्ण जो है से आपका दिया है ए सी भुजा, तो लिख देंगे कि ए सी बाई कर्ण बटा लंब होता है, तो कर्ण हो गया ए सी और लंब हो गया ए बी। तो यहाँ इसको लिखेंगे कर्ण जो दिया है से जेड और लंब जो दिया है से क्या है एक्स, तो यहाँ कर देंगे एक्स। अब देखिए निकालना है कॉसेक थीटा का, तो यहाँ लिख देंगे कि कॉसेक थीटा बराबर क्या होता है, तो कॉसेक थीटा बराबर आपका होता है क्या, यहाँ गौर से देखिए कि कॉसेक थीटा बराबर आपका होता है कर्ण बटा लंब होता है। तो कर्ण जो है सॉरी यहाँ देखिए जेड हो जाएगा ना, वाई हो जाएगा, वाई वाई हो जाएगा, कर्ण बटा आधार ना, तो जेड बाई वाई हो जाएगा। अब देखिए कॉस कॉसेक थीटा बराबर आपका होता है कर्ण बटा लंब, कर्ण बटा लंब, तो कर्ण आपका जो है से दिया है ए सी, और देखिए यहाँ हो जाएगा बी सी हो जाएगा, मिस्टेक हो गया थोड़ा, कर्ण हो गया ए सी और लंब हो जाएगा ए बी, तो कर देंगे यहाँ ए बी। अब इसको यहाँ लिख देंगे कि जेड बाई एक्स। अब इसको कुछ मान लीजिएगा। अब यहाँ पास देखिए किस प्रकार से फार्मूला आपको आता है, हमें लिखेगा कि इसीलिए। अब हम चलेंगे इसको किस प्रकार से, इसको देखिए यहाँ यहाँ पास दिया है, इसके मुताबिक हम चलते हैं। तो साइन नब्बे माइनस थीटा दिया है, साइन नब्बे माइनस थीटा आपको दिया है, तो इसको पहले यहाँ लिख देना कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर देखिए क्या लिखते हैं इसको यहाँ पास, यहाँ लिखते हैं कि साइन नब्बे माइनस थीटा, पहले लिख लेते हैं सबको पारा पारी से। साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर देखिए आपको दिया है B C by A C, इसको यहाँ लिख लेंगे B C by A C. और फिर यहाँ देखिए कि कॉस नब्बे माइनस थीटा दिया है, तो इसको भी लिख लेते हैं कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर दे दिया है आपका A B by A C, तो इसको यहाँ लिख देंगे कोची A B by A C लिख देंगे। अब यहाँ पास देखिएगा कि आपका दिया है टेन नब्बे माइनस थीटा दिया है, तो इसको भी यहाँ लिख लेंगे कि टेन नब्बे माइनस थीटा, तो टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर B C by A B होता है, तो यहाँ लिख देंगे B C by A C होता है, sorry B C by A B.
नहीं नहीं ठीक है ज़्यादा
अब यहाँ पास लिख लेंगे कि कॉट नब्बे माइनस थीटा, तो इसके हो जाएगा क्या कि कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका दिया है क्या, दिया है A B by B C, A B by B C दिया है। फिर आपका दिया है सेक थीटा, इसके यहाँ लिख देंगे कि सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका हो जाएगा क्या, A C by A B, तो कर देंगे कि A C by A B. फिर दिया है कि कॉसेक थीटा, इसको यहाँ लिख देंगे कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका दिया है A C by B C, A C by B C. अब यहाँ पास गौर से देखिएगा इसमें क्या दिया है, इसको पहले लिख लिया हम। देखिए साइन नब्बे minus theta B C by A C थोड़ा शॉर्ट में लिख लिया है, कॉस नब्बे minus theta A B by A B by A C लिख लिया है, फिर टेन नब्बे minus theta B C by A B लिख लिए हैं, फिर कॉट नब्बे माइनस थीटा जो A B by B C है, फिर सेक नब्बे minus theta A C by A B है, और कॉसेक नब्बे minus theta A C by B C है। अब देखिए यहाँ पास क्या दिया है, आपका दे दिया था इसमें क्या कि कौन सी के जब मुताबिक हम चले थे तो ये हमको छः मान निकला हुआ था। गौर से देखिएगा, ये छः मान हमको क्या है निकाले थे, ठीक ना। ये देखिए छः गो मान हम क्या इसको निकाले थे जो घेर दिए हैं। अब यहाँ गौर से देखिए कि sine A B by A C है, देखिए A B by A C बराबर क्या दिया है, साइन थीटा दिया है, सॉरी यहाँ पास गौर से पहले देखिएगा कि साइन नब्बे माइनस थीटा है, तो साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या दिया है, B C by A C दिया है। तो इसको यहाँ पास भी देखिएगा, देखिए यहाँ पास क्या दिया है कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या दिया है, B C by A C. अब देखिए B C by A C बराबर हमको कुछ दिया है, क्या दिया है, देखिए यहाँ पास B C by A C बराबर क्या दिया है, कॉस थीटा दिया है, दिया है कॉस थीटा ना। तो B C by A C बराबर जब कॉस थीटा दिया है तो यहाँ पास क्या आपको दिया था, बी सी बाई ए सी, तो इसको जंक्शन पर हम पुट कर देंगे, क्या लिख देंगे कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर, अब यहाँ पास गौर से देखिए कि B C by A C बराबर हम अभी दिखाया जस्ट कि कॉस थीटा दिया है, तो इसको जंक्शन पर हम लिख देंगे क्या, कॉस थीटा। ये आपका फॉर्मूला एक निकल के रेडी हो गया। दूसरा देखिए इसमें क्या है कि कॉस नब्बे माइनस थीटा है, तो इसको भी थोड़ा लिख देते हैं कि कॉस नब्बे माइनस थीटा। अब देखिए कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर में दिया है कि A B by A C, A B by A C. अब यहाँ ऊपर में है गौर से देखिएगा कि आपका दिया है क्या कि A B by A C, देख रहे हैं ना कौन सी के मुताबिक जो हम चले थे इसका मान छः को था ना निकलल, तो A B by A C जो है से क्या दिया है, A B by A C बराबर दिया है साइन थीटा। तो इसको जगह पर पुट कर देंगे, A B by A C जो लिखा हुआ है इसको जगह पर लिख देंगे क्या, साइन थीटा, इसको लिख देंगे, क्या लिख देंगे, साइन थीटा। तो ये भी आपका एक फार्मूला निकल कर क्या हो गया, रेडी हो गया। अब देखिए यहाँ टेन थीटा है तो यहाँ पास इसको भी लिख देंगे कि टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर B C by A B दिया है, क्या दिया है, देखिए यहाँ B C by A B दिया है, तो B C by A B बराबर यहाँ गौर से देखिए आपको दिया है, देखिए B C by A B है, देख रहे हैं ना, B C by A B बराबर क्या दिया है, कॉट थीटा दिया है। तो इसको जगह पर लिख देंगे क्या हम, कॉट थीटा लिख देंगे इसको, कॉट थीटा इसको लिख देंगे। ये भी आपका फॉर्मूला एक क्या है, रेडी आपका हो गया। अब यहाँ पास देखिए कि कॉट थीटा है तो इसको यहाँ लिख देंगे कि कॉट नब्बे माइनस थीटा, तो कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका फार्मूला क्या होता है, सॉरी कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या दिया है, A B by B C. तो देखिए A B by B C बराबर आपका दिया है क्या, देखिए A B by B C बराबर दे दिया है टेन थीटा, तो इसको यहाँ पास पुट कर देंगे, क्या लिख देंगे कि टेन थीटा। ये भी आपका एक फार्मूला निकल के रेडी हो गया। दो और निकालना है तो इसको हमें लिखेंगे क्या कि सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर आपका देखिए क्या दिया है, A C by A B है। तो यहाँ गौर से देखिए कि A C by A B बराबर आपका दिया है क्या, कॉसेक थीटा दिया है, तो इसको पुट कर देंगे कि कॉसेक, कॉसेक थीटा, ये भी आपका फार्मूला सिद्ध होके निकल गया। फिर क्या आपका दिया है, कॉसेक थीटा दिया है, इसके यहाँ लिख देंगे कि कॉसेक नब्बे माइनस थीटा। अब देखिए कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या है, A C by B C है, A C by B C है। तो यहाँ गौर से देखिए कि A C by B C बराबर क्या दिया है, सेक थीटा दिया है, तो इसके यहाँ पुट कर देंगे, क्या लिख देंगे कि सेक थीटा लिख देंगे। ये भी आपका फार्मूला एक निकल कर रेडी हो गया। अब आपसे पूछा जाएगा कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, तो कॉस थीटा हो जाएगा। और फिर पूछेगा कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, तो साइन थीटा इसको बोल देना है। फिर टेन थीटा, टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉट थीटा, तो कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा।
और फिर दिया है कि सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कोसेक थीटा, और कोसेक थीटा बराबर क्या होता है, कोसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो सेक थीटा। तो इसी को हमको क्या है, छः फार्मूला को हमको सिद्ध करके लाना था, जो हम सिद्ध करके इसको ला चुके हैं। अगर वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।